आज के इस वीडियो में हम बात करें फ्लिपकार्ट बिग दिवाली सेल पे। आप में से बहुत सारे लोग सोच के कि भाई ये मोबाइल खरीदना है, ये कंप्यूटर खरीदना है, पर आप नहीं खरीद सकते क्योंकि प्राइस बहुत ज़्यादा ही हाई है। और ये जो सेल स्टार्ट हुई, ये स्टार्ट हुई है उनतीस तारीख से लेकर चार नवंबर तक चलेगा, मतलब उनतीस अक्टूबर से चार नवंबर तक ये सेल चलने वाला है। और मैंने आपको पहले ही बोला था ये जो सेल है बस नाम के लिए है। असली फ्लिपकार्ट बिग दिवाली सेल होती है दिवाली टाइम पे, और ये तो दिवाली से दस दिन पहले हो रही है, मतलब दस के मतलब पंद्रह दिन पहले स्टार्ट हो गई है। और ये बस फेक सेल आप उससे बोल सकते हो कि प्राइस बहुत ज़्यादा ही हाई है। सेल का मतलब ये नहीं होता कि एक हज़ार रुपया डिस्काउंट कर दिया उसको सेल कर देते हैं, उसको सेल नहीं करते। सेल मतलब अच्छा खासा आपको डिस्काउंट देखने मिलेगा। तो यहाँ पे लीक्स निकल के आ चुकी है फ्लिपकार्ट बिग दिवाली सेल जो कि रियल वाला होगा वो स्टार्ट होगा ग्यारह नवंबर के आसपास से वो स्टार्ट हो जाएगा। ऐसा हम कंफर्म तो नहीं है कि किस डेट से स्टार्ट हो, पर ग्यारह तारीख को बोला गया कि उसके आस या तो एक दिन पहले या तो एक दिन बाद स्टार्ट हो जाएगी। और वहाँ पे हमें अच्छा खासा डिस्काउंट देखने मिलेगा। और फ्लिपकार्ट बिग बिलियन डे जैसा डिस्काउंट देखने मिले या नहीं मिले, इस पर मैं बोलना चाहूँगा थोड़ा सा। और जैसा कि आप सब जानते हो, अगर जो लोग इकोनॉमिक्स पढ़े हैं तो वहाँ पे एक बात होता है law of diminishing marginal utility, ठीक है। जैसे सामान कम होता है उसका प्राइस वैसे बढ़ता है। और अभी के टाइम ऐसा हो चुका है कि इलेक्ट्रॉनिक गैजेट जितना भी है उसका मतलब स्टॉक बहुत कम होते जा रहा है और इसलिए उसका प्राइस तो बढ़ रहा है। और जैसा कि मैं बात करूँ लैपटॉप की, तो लैपटॉप जितना भी होता है सब बन के आता है चाइना से, और चाइना से भी ट्रेड हो नहीं रहा है तो भाई वहाँ सामान आ नहीं रहा है। जो सामान इंडियन के मार्केट में है वही बिक रहा है। और भाई जितने भी लैपटॉप है स्टॉक्स एकदम खत्म होती जा रही है। H P fifteen S E Q W twenty four A का हाल आप सब जानते हो। मैंने कल के वीडियो में बताया भाई कैसे मतलब सेलर पास तो है ही नहीं तो आपको देगा कैसे। और वैसे ही बाकी इलेक्ट्रॉनिक गैजेट्स के साथ भी हुआ है, सेलर पास है ही नहीं तो आपको देगा कैसे। वो पैसा तो ले लेता आपसे पर उसके पास है ही नहीं, इसलिए मतलब मतलब जो डिलीवरी डेट होता है वो बढ़ते रहता है बढ़ते रहता है, उसका वो कैंसिल हो जाती है और आपका पैसा वापस से मिल जाता है। यहाँ पे यही बात हो चुका है। और कितना सस्ता देखने मिले इस पर मैं कुछ नहीं बोलना चाहूँगा, ठीक है, क्योंकि भाई सामान है ही नहीं उतना मार्केट में, तो भाई क्या मैं उसके प्राइस बोलूँ। अगर आपके पास मार्केट मान लीजिए एक सामान है जो कि सौ के मात्रा में है तो उसका प्राइस कम होगा, वही सामान एक सामान ही रह जाए, बस क्वान्टिटी बस उसका एक हो जाए तो उसकी प्राइस बहुत ज़्यादा ऊपर हो जाएगी। जैसे कि मैं आपको एक एग्जांपल देता हूँ, मान लीजिए राइस का एग्जांपल लेता हूँ, ठीक है। अगर दस रुपये किलो राइस है और राइस बहुत मात्रा में तो भाई वो आराम सबसे सफिशियंट है। पर वही अगर राइस बहुत कम हो जाए मार्केट में, मतलब राइस हम बेसिक नेसेसिटी हम लोग के लिए, हम लोग सबको खरीदना ही है, वो खाना ही है, और उसकी मतलब क्वांटिटी बहुत कम हो जाए तो उसकी प्राइस इंक्रीज़ कर जाएगी। तो वैसे ही यहाँ पे Laptops में हुआ है, Laptops बची ही नहीं तो उसकी प्राइस इसलिए इंक्रीज़ होती जा रही है। और यहाँ में मतलब बिल्कुल भी वैल्यू फॉर मनी देखने को नहीं मिलेगा। तो कितना सस्ता होगा कितना नहीं होगा ये बात में मैं बात नहीं करना चाहूँगा। ये सेल स्टार्ट होगी ग्यारह तारीख से, और ये जो अभी सेल चल रहा है फ्लिपकार्ट बिग दिवाली सेल जो अभी चल रहा है उनतीस से चार नवंबर तक जो सेल चल रहा है, इससे आपको ज़्यादा सस्ता देखने मिले, इस बात का मैं आपको गारंटी देता हूँ। तो अगर आपको मेरा वीडियो पसंद है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल पर सब्सक्राइब कीजिए, कमेंट करके बताइए कि मुझे नेक्स्ट वीडियो में किस पर बनाऊँ। ये वीडियो देखने का आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।